माना जाता है कि भगवान विष्णु जब चारों धामों पर बसे अपने धामों की यात्रा पर जाते हैं तो हिमालय की ऊंची चोटियों पर बने अपने धाम बद्रीनाथ में स्नान करते हैं, पश्चिम में गुजरात के द्वारिका में वस्त्र पहनते हैं और पुरी में भोजन करते हैं तथा दक्षिण में रामेश्वरम में विश्राम करते हैं। द्वापर के बाद भगवान कृष्ण पुरी में निवास करने लगे और बन गए जग के नाथ अर्थात जगन्नाथ। पुरी का जगन्नाथ धाम चार धामों में से एक है। यहाँ भगवान जगन्नाथ बड़े भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ निवास करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। अगर आप भी जगन्नाथपुरी जाने का प्लान बना रहे हैं तो आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जगन्नाथपुरी कैसे जाएं, वहां कहां रुकें तथा जगन्नाथपुरी हमें कब जाना चाहिए और वहां जाने के लिए हमें कितने दिन का ट्रिप प्लान करना चाहिए तथा वहां हम क्या-क्या घूम सकते हैं और वहां रुकने में एक व्यक्ति का कुल खर्चा कितना आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, एक एक करके सारी बातों को डिटेल में समझते हैं। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं कि हम जगन्नाथपुरी कैसे आएँ। तो जगन्नाथपुरी पहुंचने के लिए आपके पास दो ऑप्शन हैं, एक बाई ट्रेन और दूसरा बाई फ्लाइट। एक एक करके दोनों ऑप्शन को समझते हैं। अगर आप बाई ट्रेन जगन्नाथपुरी आना चाहते हैं तो आपको आना होगा पुरी रेलवे स्टेशन, जिसकी कनेक्टिविटी भारत के सभी राज्यों के बड़े शहरों से काफ़ी अच्छे तरीके से है। लेकिन अगर आपके शहर से डायरेक्ट पुरी के लिए ट्रेन उपलब्ध नहीं है तो आप भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन आ सकते हैं। और भुवनेश्वर से पुरी की दूरी लगभग 60 किलोमीटर है और पुरी रेलवे स्टेशन से jagannath mandir की दूरी करीब 2 किलोमीटर है। फ्रेंड्स, अगर आप भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन से मंदिर आ रहे हैं तो आपको रेलवे स्टेशन के बाहर से ही बस, टैक्सी या ऑटो मिल जाएगी जो आपको मंदिर तक छोड़ देंगे। इसके अलावा इसके अलावा अगर आप चाहें तो दूसरी ट्रेन पकड़ के भी पुरी आ सकते हैं और पुरी से आप कैब या टैक्सी के द्वारा मंदिर तक आसानी से पहुंच सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप अपनी सुविधा अनुसार जैसे भी मंदिर आना चाहें वैसे आ सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की, वो है बाई फ्लाइट। अगर आप जगन्नाथपुरी बाई फ्लाइट आना चाहते हैं तो यहाँ का जो नज़दीकी एयरपोर्ट है वो है भुवनेश्वर एयरपोर्ट, जो भारत के बड़े शहरों से काफ़ी अच्छी तरह से वेल कनेक्टेड है। फ्रेंड्स, एयरपोर्ट आने के बाद आप बस, टैक्सी या ट्रेन के द्वारा आसानी से जगन्नाथपुरी मंदिर तक पहुँच सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये तो हो गई आने की बात। अब बात करते हैं कि पुरी में हम कहाँ ठहरें, क्योंकि पुरी पहुँचने के बाद पर्यटकों के मन में एक बड़ा सवाल रहता है कि हम यहाँ कहाँ रुकें। तो फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, पुरी में रुकने के लिए आपके पास चार ऑप्शन हैं। पहला मंदिर ट्रस्ट की तरफ से बने भक्ति निवास, और दूसरा धर्मशाला, तीसरा प्राइवेट होटल और चौथा पुरी का मरीन ड्राइव लाइन। तो फ्रेंड्स, एक एक करके चारों ऑप्शन को समझते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं पहले ऑप्शन की, जो कि है भक्ति निवास। जगन्नाथपुरी में मंदिर ट्रस्ट की तरफ से श्रद्धालुओं को ठहरने के लिए यहाँ तीन भक्ति निवास बनाए गए हैं। पहला नीलाद्री भक्ति निवास, दूसरा श्री गुड़िचा भक्ति निवास और तीसरा है नीलांचल भक्ति निवास। फ्रेंड्स, इनकी बुकिंग आप जगन्नाथपुरी धाम की ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन बुकिंग भी करा सकते हैं या फिर आप वहां पहुंचकर खुद से ऑफलाइन बुकिंग भी करा सकते हैं। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शन की, जो कि है पुरी का धर्मशाला। फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ रुकने के लिए सस्ता और अच्छा ऑप्शन चाहते हैं जो आपके बजट के अंडर रहे, तो आप धर्मशाला में रुकने के ऑप्शन को चुन सकते हैं, क्योंकि jagannath mandir परिसर के आसपास कई सारी धर्मशालाएं बनी हुई हैं, जिनमें आपको 300 से 500 के बीच में अच्छी सुविधाओं के साथ रूम मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं तीसरे ऑप्शन की, जो कि है प्राइवेट होटल। पुरी में आपको मंदिर के आसपास बहुत सारे प्राइवेट होटल्स देखने को मिल जाएंगे, जिनमें आपको 500 से लेकर 3000 के बीच में रूम आसानी से मिल जाएंगे, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार रूम को यहाँ ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं चौथे और आखिरी ऑप्शन की, जो है मरीन ड्राइव पुरी। फ्रेंड्स, अगर आप सच में पुरी की सैर करना चाहते हैं और इसे करीब से देखना चाहते हैं और आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप समुद्र के किनारे बने बीच का आनंद लेने के लिए मरीन ड्राइव लाइन में अपने रुकने की व्यवस्था बनाएं। और ये मरीन ड्राइव लाइन jagannath mandir से करीब दो किलोमीटर की ही दूरी पर स्थित है। यहाँ पर जो होटल के चार्ज होते हैं वो हज़ार से लेकर छः हज़ार तक के बीच में होते हैं, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार यहाँ पर रूम ले सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर रुकने के लिए आपका पैसा थोड़ा ज़्यादा खर्च होगा, लेकिन आपको जो एंजॉयमेंट यहाँ मिलेगी वो आपके जीवन के यादगार पलों में से एक होगी। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर खाने पीने की क्या व्यवस्था है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको कई सारे रेस्टोरेंट्स या फिर होटल मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको बीच के आसपास भी खाने पीने की काफ़ी अच्छी सुविधा मिल जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ पर जो प्रसाद मिलता है उसकी बात ही अलग होती है। इस मंदिर का रसोई घर बहुत बड़ा है। यहाँ पर लगभग पच्चीस हज़ार लोगों के लिए खाने की व्यवस्था की जाती है। इस मंदिर में रोजाना पचास हज़ार भक्तों को प्रसाद बांटा जाता है, जिसे लगभग सात सौ रसोइये तैयार करते हैं और खाने को मिट्टी के बर्तनों में ही तैयार किया जाता है। स्थानीय निवासियों के अनुसार देवी लक्ष्मी खुद इस रसोई में खाना पकाती हैं और अन्य जो रसोइये होते हैं वो उनकी मदद करते हैं।
तो यहाँ पर जो भी भक्त आते हैं वो इस प्रसाद का लुत्फ़ ज़रूर उठाते हैं। तो मैं आपको भी सजेस्ट करूँगी कि आप एक बार इस महाप्रसाद को ज़रूर टेस्ट करें। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि हमें जगन्नाथपुरी कब आना चाहिए। तो यहाँ आने का सबसे अच्छा समय होता है सर्दियों का, क्योंकि उस समय श्रद्धालुओं की ज़्यादा भीड़ भाड़ भी नहीं होती है, जिससे लगने वाला होटल खर्च, खाने पीने और ट्रांसपोर्टिंग के खर्च में भी काफ़ी ज़्यादा बचत होती है। फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर आप यहाँ मार्च से जुलाई के बीच यानी कि गर्मियों के मौसम में आते हैं तो उस टाइम यहाँ काफ़ी ज़्यादा गर्मी पड़ती है, जिसकी वजह से आप यहाँ पर अच्छे से एंजॉय नहीं कर पाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पर अच्छे से घूमना चाहते हैं तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप यहाँ पर विंटर के सीज़न में ही आएँ। फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर आप यहाँ पर निकाली जाने वाली रथ यात्रा में शामिल होना चाहते हैं, जो कि jagannath mandir से भगवान श्री कृष्ण की रथ यात्रा हर वर्ष आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष के द्वितीय, द्वितीय दिन निकाली जाती है, जो अगले दस दिनों तक गुड़ीचा मंदिर में विश्राम करने के बाद वापस jagannath mandir के लिए निकलती है और जो कि एकादशी के दिन प्रस्थान करती है। तो अगर आप यहाँ पर jagannath रथ यात्रा में शामिल होना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर जुलाई के महीने में आना होगा। फ्रेंड्स, अब मंदिर पहुंचने के बाद अब बात कर लेते हैं कि मंदिर में हम अंदर जाकर कैसे दर्शन करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको बता दूं कि मंदिर में किसी भी प्रकार का फ़ोन, कैमरा या फिर चमड़े की बनी हुई चीज़ें ले जाना अलाउड नहीं है। इन चीज़ों को या तो आप अपने होटल के रूम पे छोड़ के आइए, नहीं तो आपको यहाँ पर एक काउंटर मिलेगा, वहाँ पर आप इन सारी चीज़ों को जमा करवा सकते हैं, जो आपको एक टोकन देंगे और जब आप दर्शन करके लौट के आएंगे तो वो टोकन दिखाकर अपना सामान वापस ले लीजिए। मंदिर में प्रवेश करने के लिए चार द्वार हैं, लेकिन हम जो प्रवेश करते हैं वो सिंह द्वार से अंदर प्रवेश करते हैं। फ्रेंड्स, मंदिर के आसपास आपको समुद्र की लहरों की काफ़ी आवाज़ सुनाई देगी, लेकिन आप जैसे ही सिंह द्वार से एक कदम अंदर रखेंगे समुद्र की लहरों की आवाज़ आना बंद हो जाएगी और जैसे ही कदम बाहर रखेंगे तो आवाज़ दोबारा से आने लगेगी। ये मंदिर का एक रहस्य है जिसे आज तक कोई भी समझ नहीं पाया है। मंदिर में बाईस सीढ़ियाँ चढ़ने पर पहले विश्वनाथ मंदिर आएगा। विश्वनाथ मंदिर के दर्शन करने के बाद ही भगवान jagannath के दर्शन होंगे। विश्वनाथ मंदिर के दर्शन करने के बाद आप सीधे भगवान jagannath के दर्शन करने के लिए लाइन में लग जाइए। फ्रेंड्स, यहाँ पर ध्यान रखिए कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा धक्का मुक्की होती है, तो आप अपने बच्चों और आपके साथ जो भी बुजुर्ग हैं उनका आप विशेष ध्यान रखें। बस भगवान jagannath का मन में ध्यान करते हुए आप मंदिर के गर्भ द्वार तक पहुंच जाएं। जब आप वहां पर पहुंच जाएंगे तब आपको भगवान jagannath, उनकी बहन सुभद्रा और भाई बलभद्र के दर्शन होंगे। भगवान कृष्ण के प्रतीक जगत के नाथ भगवान jagannath की प्रतिमा दाईं तरफ स्थित है और मध्य में उनकी बहन सुभद्रा की प्रतिमा है तथा बाईं तरफ बड़े भाई बलभद्र की प्रतिमा स्थापित है।
तो फ्रेंड्स, वहाँ पर आपको दर्शन करने के लिए एक मिनट से भी ज़्यादा खड़े नहीं होने देते हैं, तो बस आप इधर उधर ना देखते हुए भगवान की प्रतिमाओं को निहारते हुए वापस बाहर आ जाइए। फ्रेंड्स, इसके अलावा आपको jagannath mandir के आ, मंदिर परिसर के अंदर और भी मंदिर देखने को मिल जाएंगे, जैसे बिमला देवी मंदिर, साक्षी गोपाल मंदिर, गोपीनाथ मंदिर, लक्ष्मी मंदिर, बट गणेश मंदिर व अन्य मंदिर। आप अपनी श्रद्धा के अनुसार सभी मंदिरों के दर्शन कर लीजिए। इसके बाद आप jagannath महाप्रभु की रसोई के दर्शन अवश्य करिए। ये दुनिया की सबसे बड़ी रसोई है। इस रसोई को देखने के लिए दस रुपये का टिकट लगता है। इस रसोई में लगभग 500 रसोइये तथा उनके 300 सहयोगी भगवान को चढ़ाने वाले छप्पन भोग को तैयार करने के लिए काम करते हैं। यहाँ की मान्यता के अनुसार इस रसोई में बनने वाला भगवान के छप्पन भोग का निर्माण माता लक्ष्मी की देखरेख में होता है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि हम यहाँ पर और कहाँ-कहाँ घूम सकते हैं। आप यहाँ पर चंद्रभागा बीच, कोणार्क मंदिर, लिंगराज मंदिर, Udayagiri hills, Nandankanan zoological park, Chilka झील आदि को विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर puri beach पर जा सकते हैं। यह बीच jagannath mandir से मात्र दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, इसीलिए इस बीच को आप jagannath mandir में दर्शन करने के बाद ही विजिट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पर इन सारी जगह पर घूमना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर लगभग दो से तीन दिन का टूर प्लान करना होगा, तभी आप यहाँ पर इन सारी जगह को घूम पाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पर तीन दिन के लिए रुकना चाहते हैं तो आपका लगभग तीन से चार हज़ार रुपये तक का खर्चा आ जाएगा। फ्रेंड्स, इसमें मैंने आपका बस, फ्लाइट और ट्रेन का टिकट इंक्लूड नहीं किया है। फ्रेंड्स, ये था जगन्नाथपुरी से संबंधित वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you for watching.